Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र, देखो ये जो पेपर आपको दिखा रहे हैं, आप जितने भी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, आपको हमारे लिए पेपर को सेंड करना है। व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। व्हाट्सअप नंबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप अपने पेपर, जो भी आपका पेपर होता है, किसी भी यूनिवर्सिटी से है, यूपी से हो, एमपी से हो, बिहार से हो, उत्तराखंड से हो, आप हमें पेपर को सेंड करेंगे। आप सभी लोग पेपर को सेंड करेंगे। ये रीवा यूनिवर्सिटी का बेटा स्टूडेंट ने हमें पेपर को भेजा है और ये एमपी का, जो एमपी के स्टूडेंट है, मध्य प्रदेश का स्टूडेंट है, रीवा यूनिवर्सिटी। और इस पेपर का आपको मैं बता दूं सिंपल तरीके से, जस्ट मोमेंट रुकेंगे। और जो आपका जो पेपर ये जो हो जाएगा, यूनिवर्सिटी के यदि नाम की बात करूं तो अब जो अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय है उसका पेपर है रीवा यूनिवर्सिटी का, ठीक है, याद रखेंगे, एमपी में है। और ये जो बॉटनी का पेपर हुआ था BSc third year वालों का, आप देख रहे हैं, और ये हुआ था बेटा, मैं आपको बता दूं, ये हुआ था उनतीस तारीख को, ठीक है, उनतीस मार्च को पेपर हुआ था। तो उस पेपर में आप देख सकते हो फर्स्ट पेपर हुआ था दो हज़ार बाईस का है, तीन घंटे में सोल्यूशन करना था, चालीस नंबर का था, तेरह नंबर आप ले आते तो आप पास हो जाते। मैंने आपको एक दिन पहले इंपोर्टेंट दिए था, वही क्वेश्चन आपके पेपर में रिपीट हुए हैं। मैं आपको दिखा रहा हूं पूरा तरीके से, देख लीजिए, ठीक है। तो मैं आपको पूरी तरीके से दिखा रहा हूं, आप ध्यान से देख लीजिए। मैं आपको उस पेपर को दिखा देता हूं जो मैंने आपको पेपर पहले एक दिन इंपोर्टेंट दिए थे, देख लीजिए। इस तरीके से मैंने आपको इंपोर्टेंट क्वेश्चन सेंड किए थे और ये इसलिए दिए थे कि, कि भाई पेपर में आपके क्वेश्चन आ रहा है। मैंने कहा देखो ध्यान से देख लो, मैं आपको दोबारा से बता देता हूं, एक दिन पहले इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए थे। और देखो यहां दे रखा है प्रोटीन ऑफ जो कह सकते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर, मतलब कि जल के गुण क्या होते हैं, उनके महत्व क्या होते हैं, ये क्वेश्चन दिया था और ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, आप देख सकते हैं। और ऑस्मेटिक एंड ऑस्मेटिक जो जो रिलैक्स होता है प्लांट के अंदर, जो रिएक्शन होती है उसके बारे में हमसे पूछा गया। और जल का अवशोषण किस तरीके से होता है ये हमने आपसे पूछा था, ठीक है, प्लांट में, पौधों में जल का अवशोषण किस तरीके से होता है, ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया। बाष्पोत्सर्जन क्रिया विधि बारे में और प्रभावित करने वाले कारक के बारे में बोला गया। वहीं पादप पोषण क्या होता है, खनिज पोषण क्या होता है, माइक्रो मैक्रो तत्वों के बारे में कहा गया। और देखो उसके बाद में हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है, उसका अवशोषण किस तरीके से होता है, ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था। और वही जैविक अणु की संरचना, और मैंने देखो इसका सेकंड पेपर जो है वो भी इंपोर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और एक्शन अम्लों का जो अमीनो अम्ल होते हैं उनके बारे में, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है ये आपसे पूछा गया, मैंने कहा था ये क्वेश्चन याद करके जाना। क्लोरोप्लास्ट लाल बिंदु क्या होता है, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया अवयवी श्वसन क्या होता है, क्रेब्स चक्र क्या होता है, किण्वन क्या होता है, रिडक्स क्षमता के बारे में, एटीपी का संश्लेषण किस तरीके से होता है, प्लांट्स हार्मोन क्या होते हैं, ये पढ़ना चाहिए हमें, ये इंपॉर्टेंट है। को एंजाइम क्या होता है, जिसे सह एंजाइम भी बोलते हैं, एपो एंजाइम क्या होता है, एंजाइम के देखो एंजाइम के विशेषताओं के बारे में पूछा गया। और वहीं देखो ये जो है ऑक्साइन की भूमिका और साइटोकिन वगैरह, इनके बारे में मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था। और इमर्सन का इफेक्ट के बारे में, इमर्सन इफेक्ट के बारे में इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन दिए थे। लगभग में ये दस से ग्यारह क्वेश्चन थे जो आप इनको याद करके बहुत अच्छे नंबर से आप पास हो सकते हो, बहुत अच्छे नंबर से। अब हम बात चलते हैं अपने पेपर की ओर चलते हैं। पेपर जो आपका बना था उस पेपर को ध्यान से देख लो, मैं आपको क्लियर कराने वाला हूं, ठीक है।
मैं आपको क्लियर कराने वाला हूं, ध्यान से देखेंगे एक बार। देखो अब यहाँ, अब मैं पेपर की ओर चलता हूं। पहले उन्होंने क्या किया है कि 10 क्वेश्चन आपके पेपर में दिए हैं एमसीक्यू क्वेश्चन, मतलब कि 10 क्वेश्चन आपसे ऑब्जेक्टिव पूछे हैं। मैंने ऑब्जेक्टिव की बात नहीं की रहा हूं, लेकिन हाँ जो मैंने क्वेश्चन जिस तरीके से आपको दिए हैं उस तरीके से ही क्वेश्चन पूछे गए, काफी अलग नहीं है। जैसे कि पौधों के लिए किस प्रकार का जल संबंध सर्वाधिक उपयुक्त रहता है, तो किस तरीके का जल सबसे अच्छा रहता है पौधों के लिए, ये आप जब उनको पढ़ेंगे, देखो बाष्प उत्सर्जन की प्रक्रिया किस तरीके से होती है, तो ये मैंने जो बताया था ना, वो बाष्प उत्सर्जन आप पढ़ोगे तो वहां आप पूरे तरीके से पूरे तरीके से उसको समझ पाओगे। मतलब क्वेश्चन ये पहले दे रखा है तो उसमें से ये क्वेश्चन बना है। देखो प्रोटीन, ये आपको प्रोटीन के बारे में आपसे पूछा गया, खनिज लवण जो अवशोषण होते हैं उनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था। कोलेस्ट्रॉल कैसे होता है उसके बारे में पूछा गया। प्रकाश संश्लेषण ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है प्रकाश संश्लेषण में, वो पूछा गया था, ठीक है। तो ये सारे देखो, और मैं आपको पूरा यहाँ दिखा रहा हूँ, एक बार ये एमसीक्यू क्वेश्चनों को आप एक बार चेक कर लीजिए। देखो क्रेब्स चक्र के बारे में मैंने आपको बताया था, क्रेब्स चक्र याद करके जाना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आपको देखो यहाँ से भी क्वेश्चन बना है, मतलब कि बहुत अच्छा, जो बोला वही आया था पेपर में, ये कह सकते हैं। और आप इसको 10 क्वेश्चन जो थे आपके, 10 क्वेश्चन दिए गए थे, 10 क्वेश्चन दिए गए थे आपके जो एमसीक्यू, मतलब बहुविकल्पी क्वेश्चन दिए गए। अब हम बात करने वाले हैं, मैंने आपको केवल क्या दिया था, रिटन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया था, लेकिन वहीं से ये क्वेश्चन बने थे एमसीक्यू क्वेश्चन वाले, ठीक है। अब आपको मैंने पेपर भी दिखा दिया जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे रीवा यूनिवर्सिटी के लिए, ध्यान से देख लो। अब यहाँ देखो सीधे बोला गया है, मैं उन छात्रों से कहना चाहूंगा कि जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाइए वहां और वहां ये देखिए टेलीग्राम पर आपके हमारे नोट्स मिल जाएंगे, टेलीग्राम पर आपको हमारे नोट्स मिल जाएंगे, आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं एमसी क्वेश्चन वालों के, पी और और रिटन एग्जाम वालों के, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बता रहा हूं, आपको पेपर सभी को सेंड करना है, जितने भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है, किसी भी यूनिवर्सिटी के हो। व्हाट्सअप नंबर हमारा आपको पता होगा seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट, इस पर आपको सत्तर सैंतीस बत्तीस अठहत्तर अड़तीस जो हमारा नंबर है, आप इस पर हमें क्या करेंगे बेटा, व्हाट्सअप करेंगे, अपने पेपर की पिक मतलब फोटो को भेजेंगे और ठीक है आपको वहां उसका सोल्यूशन दिया जाएगा कि देखो हमने, और आपका नाम भी लिया जाएगा, कोई इशू नहीं है, आपने हमें भेजा है। तो यदि आप मुझे अपने नाम सहित और अपना उसके नहीं जो भी आप नंबर से जिस नंबर से भेजोगे उसमें आपका यूनिवर्सिटी का नाम लिख देना, किस किस यूनिवर्सिटी का पेपर है, ठीक है, जो भी यूनिवर्सिटी का पेपर हो रहा है तुरंत आप पेपर देते ही आप मुझे सेंड करेंगे। सबसे पहले हम लोगों को अपलोड करना है। देखो मैं आपके लिए इतनी मदद कर रहा हूँ तो आपको मेरे लिए बस इतना जरूर करना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हम सोल्यूशन करेंगे उसका। और आपको जो फ्री नोट्स यदि जो चाहते हैं ना, कहते हैं कुछ फ्री नोट्स दीजिए सर, तो फ्री वाले जितने भी स्टूडेंट हैं वो Play Store से जाकर हमारा डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Play Store का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स, प्ले लिस्ट में तो हमारे सारे वीडियो डाल रखी है, वो देख सकते हो। और Play Store जो Play Store है उस पर जाकर के हमारे फ्री में नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे।
आपको जहां कुछ पैसे देने की जरूरत है वहां ऐप डाल रखे हैं, आप Play Store पर Paper Hacker भी सर्च करोगे तो भी मिल जाएगा, और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है Play Store Play Store का, आप वहां जाकर भी आप देख सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छी तरीके से हम सब कुछ कर रहे हैं। देखो मैंने पहला ही क्वेश्चन आपको दिया था कि जल के महत्व के बारे में याद कर लेना। देखिए वही क्वेश्चन फंसा है, दो नंबर का प्रत्येक क्वेश्चन है बेटा, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का है, आपको पांच क्वेश्चन करना है। यहाँ कह रहा है पांच प्रश्नों के उत्तर देना है, और देखो पहला क्वेश्चन ही दो नंबर का यहाँ फंस चुका है। मैंने कहा ना जीवन जो जल में है ना, आपको जल के महत्व देख लेना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्लांट ऑफ वाटर, ठीक है, इंपॉर्टेंट जो होते हैं उनके बारे में पूरा क्वेश्चन फंस गया, देख लीजिए ध्यान से, पूरा क्वेश्चन मिला है। वही बात की जाए रसारोहण के बारे में, तो देखो रसारोहण की कल्पना के बारे में पूछा गया है, ये अथवा में आप ऊपर वाला कर सकते थे, देखो अथवा वाला, देखो आप ऊपर वाला कर दीजिए, अथवा वाला छोड़ दीजिए। उसके बाद में नीचे बात कीजिए, देखो मुंच परिकल्पना, देखो ये वाला पूरा क्वेश्चन आ गया, ये पूरा क्वेश्चन आया है। और देखो हाइड्रोपो हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है, ये भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया था, दो नंबर का ये फंस जाता है। मतलब वही क्वेश्चन जो आए थे तो मैंने आपको दिया। देखो इमर्सन इफेक्ट के बारे में मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया था, आपने देखा होगा, ये भी क्वेश्चन फंसा है। तो यहाँ देखो दो दो नंबर के छह क्वेश्चन फंस चुके हैं, आप वो करिए जो हम आपको बताते हैं, ठीक है। सी थ्री सी फोर पौधों में अंतर क्या होता है, पेपर पूरा लीक हुआ था, इस तरीके से आप कह सकते हैं। पेंटोज फॉस्फेट जो पथ के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और देखो यहाँ देखो वही आ गया, मैंने बताया अवायवीय और अव, देखो वायवीय और अवायवीय श्वसन जो होता है, ऑक्सी और अनॉक्सी श्वसन के बारे में मैंने आपको इंपॉर्टेंट किया, दो नंबर का ये क्वेश्चन फंस जाता है। देखो एंजाइमों के गुणों के बारे में आपसे पूछ लिया, भाई एंजाइमों के गुण का मतलब होता है विशेषता क्या होती है, एंजाइम की विशेषताओं के बारे में ये भी पूरा दो नंबर का फंस गया, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं गया है जो हमने आपको बताया, मतलब पेपर पूरी तरीके से लीक हुआ था, इस तरीके से कह सकते हैं, ठीक है। सहकारक और उनके सह विकर के बारे में पूछा गया, तो आप देख सकते हैं। को एंजाइम मैंने आपसे पूछा है ना, सह सहकारक को सह एंजाइम के, के नाम से भी जाना जाता है। देखो को एंजाइम, तो देखो को एंजाइम के बारे में आपसे पूछ लिया गया, ठीक है, और को फैक्टर ये पूछा गया, तो आप को एंजाइम के बारे में मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था, आपको एक नंबर यहां से मिल जाता है यदि आप ये कर देते हैं। लेकिन आप क्यों करेंगे, आप एंजाइम की विशेषताओं के बारे में बताएंगे, गुण के बारे में बताएंगे, तो दो नंबर ये फंस जाता है। पांच नंबर के हिसाब से दो नंबर मतलब दस नंबर का आपका ये फंस जाता है। ध्यान से देखिएगा, मैं आपको उसको बता रहा हूं वही पेपर में फंसा था, मैंने आपको इंपॉर्टेंट जो पहले दिया था, पहले डिस्क्रिप्शन में दिखा दिया कि भाई ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट दिए वही। अब हम सेक्शन नंबर सी में पहुंच जाते हैं। सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि कोई भी दिक्कत आपको पेपर में हो रही है तो आप हमें अपना सिलेबस को भेज दीजिए, आप अपने सिलेबस को हमें सेंड कर दीजिए कि सर मेरा कल ये पेपर होने वाला है, आप इसके आधार पर मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दीजिए, मेरी यूनिवर्सिटी का नाम ये है, मैं आपकी यूनिवर्सिटी के नाम के आधार पर मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। बस इतना मैं आपको करने वाला हूं, बहुत बड़ा आपके लिए रिस्क ले रहा हूं, समझ रहे हो। अपने काम को छोड़कर मैं सबसे पहले आपका काम कर रहा हूं, आपकी मदद कर रहा हूं। आप मुझे कोई भी दिक्कत हो रही है, किसी परेशानी हो रही है किसी टाइप की, तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर, और हाँ पेपर आप जरूर सेंड करेंगे, जो भी पेपर हो रहा है, ठीक है ना, जो भी आपका पेपर हो रहा है उसको सेंड करेंगे, चाहे वो फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हो, सेकंड ईयर को, थर्ड ईयर को, ध्यान से देख लेना। अब यहाँ कह रहा है किन्हीं दो प्रश्नों के आपको उत्तर देना है लॉन्ग क्वेश्चनों में, कोई भी हो सकता है, प्रत्येक क्वेश्चन दस दस नंबर का पूछ रहा है कि दस नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे आपको। अब यहां देख लो ध्यान से।
अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, अब यहाँ दो दो नंबर के क्वेश्चनों के आंसर दे रहा है। यहाँ देखो पहला क्वेश्चन देखो क्या बोला गया, सातवां क्वेश्चन को देखेंगे, जल अवशोषण की क्रियाविधि। देखो जल अवशोषण की बात की गई थी, अब मैं आपको यहाँ दिखा देता हूं क्लियर करके। देखो जल अवशोषण की बात हो रही है ना, तो देखो जल अवशोषण, वाटर अब्सॉर्प्शन, देखो देखो जल अवशोषण, ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था, ये क्वेश्चन पूरा फंस चुका है, ध्यान से देख लो, ये क्वेश्चन पूरा फंस चुका है। देखो जल अवशोषण वाला ये क्वेश्चन पूरा फंसा है, दस नंबर का आपका पेपर मिला था, पूरा दस नंबर का क्वेश्चन आया, आप देख सकते हो दस नंबर का पूरा क्वेश्चन फंसा है। ये वो है जो हम आपको बताते हैं, इतिहास समझ लो, ये समझ लो कि ये, ये हमको बिल्कुल प्रूफ करके दिखा रहे हैं हम लोग, ठीक है, प्रूफ करके दिखा रहे हैं। आप ये देख लीजिए, देखो कार्बिल विलयन के स्थानांतरण के बारे में क्वेश्चन पूछा गया, प्रकाश संश्लेषण की आधारित अभिक्रियाओं के बारे में आप यहाँ देख लीजिए, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है। देखो प्रकाश संश्लेषण, इसको देख लीजिए, प्रकाश संश्लेषण, ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था। हाइड्रोपोनिसिस का अवशोषण किस तरीके से, ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया था, वही जो दो नंबर का फंसा था। आप सारे क्वेश्चन देख सकते हैं। अब देखो पादप पोषण किस तरीके से होता है, ये हमसे पूछा गया। और एक और आपसे पूछा गया था इमर्सन इफेक्ट के बारे में, ये भी क्वेश्चन देखो वहीं फंसा है जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया था। देखो सहकारक जिसे बोलते हैं ना, सह एंजाइम, ये देखो को एंजाइम के बारे में ये भी पूछा गया। और आपको वही बता रहा हूं जो आपके पेपर में फंसा है, ध्यान से देख लीजिएगा, मतलब कि पूरा पेपर लीक हुआ था, ये आप समझ सकते हैं, ठीक है, मेरी बात को ध्यान से समझ लीजिएगा। अब मैं नीचे चलता हूं, देखो प्रकाश संश्लेषण के बारे में आपको छोड़ दिया, नहीं बताया, लेकिन प्रकाश शोषण की क्रियाविधि के बारे में आप देख लीजिए। देखो ये आपका पूरा क्वेश्चन फंस चुका है। पादप हार्मोन क्या होते हैं, देखो पादप हार्मोन क्या है, ठीक है, पादप हार्मोन के बारे में आपको दिखा देता हूं, आप यहां देख लीजिए। देखो प्लांट हार्मोन्स, ये वाला क्वेश्चन देखिए, प्लांट हार्मोन्स, मैंने कहा ना ये क्वेश्चन पूरा फंसा है। प्लांट्स हार्मोन क्या होते हैं देख लीजिए, ये क्वेश्चन पूरा फंसा है, दस नंबर का आपका यहाँ हो जाता है। मतलब कि आपको वो चीज दिए गई हमने इंपोर्टेंट में जो आपके पेपर में आए थे, मतलब पेपर लीक हुआ, समझ लो कि दो हज़ार बाईस का पेपर जब यूनिवर्सिटी का लीक हुआ था। आप मेरे हिसाब से आप जो भी करिएगा, देखो बीस नंबर तो आपके यहाँ क्लियर हो जाते हैं दस दस के नंबर हिसाब से। अब मैं आपको जोड़ करके दिखा देता हूँ, बीस नंबर ये और दस नंबर वो, मतलब कि तीस नंबर आपके हो गए, चालीस में से तीस नंबर आए, समझ रहे हो, चालीस में से आपके तीस नंबर आए, तीस नंबर आए हैं चालीस में से, तो आप लगा सकते हैं। यदि आपने ऑब्जेक्टिव को छोड़ के बता रहा हूं, ऑब्जेक्टिव को छोड़ के नहीं की बात कर रहा हूं, तो आप लगा सकते हो कि आपके हिसाब से कितने नंबर आपके क्लियर हो गए। आपको बहुत बड़ी कुछ मतलब गुड न्यूज कह सकते हैं कि आपको बहुत बेहतर आपको मिलने वाला है जो भी मिलेगा, ठीक है। तो यहां से बहुत अच्छी आपकी परसेंटेज बनेगी, कोई इशू नहीं आने वाला। लगभग में पचासी परसेंट जो हम आपसे बोलते हैं उससे प्लस ही बनेगी, उससे कम नहीं बनेगी। मतलब कि पेपर पूरी तरीके से पहले बता देते हैं कि क्या क्या आपके पेपर में आ रहा है और आप वही करके आइए जो जो हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो आपको कोई भी दिक्कत आ रही है, आपके प्रॉब्लम हो रही है, आपकी यूनिवर्सिटी, आप मुझे एक सिलेबस भेज दीजिए। मतलब आपको जो भी कल से कल आपका पेपर होने वाला है, कल या फिर आप परसों पेपर होने वाला है, तो आप मुझे बताइए कि सर मेरा परसों पेपर है, आप मुझे ये वाला क्वेश्चन सेंड कर दो, मतलब इस इस सब्जेक्ट पर डाल दो और ये मेरा सिलेबस है, इस सिलेबस को आप मुझे सेंड करिए।
सिलेबस को आप मुझे अपना सेंड करिए, जो पेपर हो रहा है उस पेपर का सिलेबस सेंड कर, सेंड कर दीजिए मुझे, और उसके आधार पर मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूंगा, यूनि मतलब कि आपको वीडियो बनाकर कि भाई ये पढ़ लो आप, बस इतना पढ़ना है, ज्यादा क्वेश्चन नहीं दूंगा, आठ से दस क्वेश्चन दूंगा, बहुत होते हैं। आठ से दस क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप ये कहोगे कि सर हाँ आपने जो दिया ना वही पेपर में आया, ठीक है ना, समझ रहे हो ना। आप अपना सिलेबस भेजिए, उसके आधार पर मैं आपको बताऊंगा ये क्वेश्चन पढ़ना है, और बाकी जो होगा मैं कांटेक्ट करूंगा इधर उधर, बाकी आपको बता दूंगा कि ये पढ़ के चले जाओ, ठीक है। आप अपनी यूनिवर्सिटी का और मुझे पेपर जो भी हो चुका है, अभी आपका पेपर हो चुका है, मान लो दस दिन पहले हो गया कुछ भी, आप मुझे सारे पेपर सेंड करेंगे मेरे व्हाट्सअप नंबर पर, ठीक है, seven zero three seven three two seven eight three eight WhatsApp number description box में दे रखा है। कोई भी दिक्कत है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर आपको रिप्लाई भी मिलेगा। आप हमें तुरंत सारे फोटो भेजेंगे, ठीक है, फोटो भेज दीजिए, पीडीएफ आपको बनाना आता है तो पीडीएफ बनाकर भेज दीजिए, ठीक है। और क्लियर मतलब फोटो होना चाहिए, साफ फोटो आना चाहिए, जिस तरीके से हम उसको वीडियो को प्रोवाइड करा सके। अपना नाम लिख देना उसमें और अपने यूनिवर्सिटी का नाम लिख देना, ताकि मैं आपको आपका नाम बोल सकूं वहां और अच्छी तरीके से आपको क्लियर, मतलब यार हमारा मतलब ये है कि आपको बेहतर बनाना है, तो बाकी जो भी होगा अच्छा करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.